हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले TATA Motors के बारे में, जिसमें आप लोगों को यार मंडे के दिन थोड़ी बहुत रैली देखने को मिल सकती है। Up down up and down आप लोगों को TATA Motors में बहुत दिनों से देखने को मिल रहा है। आप लोग देख सकते हो पाँच दिन की बात करें तो यार ये up down up down up down कर रहा है, पर यहाँ पर मंडे के दिन ये पॉजिटिव में शायद आप लोगों को देखने को मिल सकता है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, एक न्यूज़ के ऊपर से मैं बोल रहा हूँ और ये न्यूज़ यार आप लोगों को यार काम की है। और StockMarket में StockMarket में आप लोगों को टिकना है ना तो आप लोगों को न्यूज़ के ऊपर बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो यार आप लोगों को यार अपडेटेड रहने के लिए रेडी रहना। और आप लोगों को यार StockMarket में एक चीज़ आप लोगों को बता देता हूँ, अभी जो यार इलेक्ट्रिक व्हीकल है या फ्यूचर में फ्यूचर में इलेक्ट्रिक व्हीकल है उसकी डिमांड बढ़ने वाली है, उसकी डिमांड बढ़ने वाली है। आप लोग सोच लो कि यार आप अभी यार आ, टोटल आप लोग सोचो इंडिया में सौ व्हीकल्स है, समझो आप लोगों को इंडिया के इंडिया में सौ व्हीकल्स है जो यार पेट्रोल से चलता है, पेट्रोल और डीजल से चलता है, ठीक है। तो अब यार गवर्नमेंट आने वाले टाइम में कुछ ऐसे रूल्स ला सकती है जिससे जिससे यार जो यार पेट्रोल है, पेट्रोल व्हीकल पे के ऊपर या डीजल व्हीकल के ऊपर बहुत ज़्यादा ड्यूटी लगाने की पॉसिबिलिटी आ सकती है, या तो ईवी इलेक्ट्रिक व्हीकल को यार ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करने की पॉसिबिलिटी आ सकती है गवर्नमेंट के द्वारा। और आप लोगों को पता ही है पूरी की पूरी यार कंपनी है एलन मस्क की, वो भी यार इस साल एक वन ईयर में वन ईयर में सौ बिलियन डॉलर सौ बिलियन डॉलर उसने यार रेस की है। मतलब यार वो इतनी ज़्यादा ग्रो करी है। तो आप लोग सोच सकते हो इलेक्ट्रिक व्हीकल की यार क्या फ्यूचर रहने वाला है। तो अभी यार TATA Motors भी यार इसके ऊपर पूरा पूरा फोकस कर रहा है, TATA Motors भी यार बहुत ज़्यादा इसके ऊपर फोकस कर रहा है और उसी की रिगार्डिंग ये वाली पूरी की पूरी न्यूज़ है। तो पहले न्यूज़ के ऊपर चलते हैं, उसके बारे में बात करते हैं न्यूज़ के बारे में, उसके बाद आप लोगों को थोड़ी चीज़ें बताता हूँ आगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये वाली न्यूज़ है द हिंदू, और उसके साथ साथ ये एक दूसरा पेज है, ये दोनों के दोनों पेजेस में आप लोग देख सकते हो। आप लोगों को पता ही होगा कि यार तीन सौ चालीस यार इलेक्ट्रिक बसों का इलेक्ट्रिक बसों का यार ऑर्डर मिला था TATA Motors को आज से थोड़े दिन पहले, मतलब यार एक महीने के आसपास से। तो यहाँ पर यहाँ पर इसमें से जो यार फर्स्ट सिक्स ट्वेंटी सिक्स डिलीवरी है, मतलब यार छब्बीस डिलीवरी बसों की करी गई है करी गई है आठ घंटे पहले ही। और आप लोग देख सकते हो टोटल छब्बीस बस, टोटल छब्बीस बस ये डिलीवर हो रही है। और यहाँ पर आप लोग आर्टिकल में नीचे अंदर जाते हो तो आप लोगों को यार ये जो यार इलेक्ट्रिक बसेस है, ये इलेक्ट्रिक बसेस है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी है ट्रांसपोर्टेशन के लिए और हमारी इकोनॉमी के लिए, ठीक है। तो आप लोगों को यार ये चीज़ें यार बहुत ज़्यादा ध्यान में रखने वाली बात है। और first ever gross gross cost, मतलब यार जी सी सी मतलब यार जी सी सी बस का भी यार बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और बेस्ट सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है। तो यार यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाता है टोटल 340 इलेक्ट्रिक बस की यार यहाँ पर यार गवर्नमेंट ने डिलीवरी का बोला था और यार छब्बीस, पहली छब्बीस की डिलीवरी हो गई है। और ये फुल्ली एसी बस है, आप लोगों को एसी बस देखने को मिल जाती है। ऐसे आप लोगों को यार बहुत सारे हमारे अहमदाबाद में या कहीं पे भी आप लोगों को एसी बस का यार अभी डिमांड वैसे भी यार बढ़ रहा है। और यहाँ पर आप लोगों को यार ऐसे ही ये वाली पूरी पूरी आप लोगों को आ, इसमें यार एक चीज़, एक और चीज़ आप लोगों को बता देता हूँ कि यार इलेक्ट्रिक व्हीकल है ना, इलेक्ट्रिक व्हीकल इसमें मेंटेनेंस भी बहुत ही ज़्यादा कम लगता है। तो यार आने वाले टाइम में यार इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट भी कम है, प्राइसिंग भी यार अच्छी खासी है। जो यार अभी ये पेट्रोल या डीजल की है उससे ज़्यादा उससे आसपास की प्राइसिंग आप लोगों को देखने को मिल जाती है। इसका फ्यूचर भी अच्छा है, इसका फ्यूचर भी अच्छा है। पा जो यार आने वाला जो यार फ्यूचर है पूरी पूरी ईवी व्हीकल के ऊपर, मतलब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर रहने वाला है। तो ये जो कंपनी है TATA Motors, जो आप लोगों को बाई करनी है तो अच्छा मौका है, आप लोग बाय कर सकते हो। कोई भी डीप अच्छा खासा मिले तो वहाँ पर आप लोग बाय कर लेना। आप लोगों को यार बहुत सारे यार आने वाले पाँच दस सालों में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। और आप लोग ये एक चीज़ याद रखना, मैं बोल रहा हूँ इसीलिए मत करना, आप लोगों को एक चीज़ याद रखनी है, कोई भी कंपनी में आप लोग इन्वेस्ट करते हो इन्वेस्ट करते हो ना, तो आप लोगों को यार एक चीज़ याद रखनी है कि यार आप अपनी तरफ से थोड़ा बहुत रिसर्च करो, थोड़ा बहुत, मतलब यार ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ, थोड़ा बहुत रिसर्च करो उसकी यार प्रॉफिटेबिलिटी, प्रॉफिट कितना हो रहा है अभी करंट मार्केट में और यार लॉस कितना हो रहा है, उसकी लायबिलिटी एसेट यार कैसी है वो भी आप लोग चेक करो। डेट फ्री कंपनी भी ये TATA Motors आने वाले टाइम में होने वाली है, डेट फ्री कंपनी भी होने वाली है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो यार आप लोगों को ध्यान में रखनी है। और ये इलेक्ट्रिक व्हीकल या इलेक्ट्रिक बसेस तो ये बना ही रहा है, और इसने यार एक इलेक्ट्रिक कार भी निकाली है और इलेक्ट्रिक बसेस भी इसकी चल रही है मार्केट में। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। देखते हैं आने वाले टाइम में इसका क्या सीन होता है। आप लोगों को ये वीडियो में यार कोई भी इन्फॉर्मेशन में कोई भी दिक्कत आ रही है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ, आपका ओपिनियन क्या है TATA Motors के ऊपर, तो वो भी मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। ऐसा कोई अदर स्टॉक है आप लोगों के नज़र में तो मेरे को बताना कमेंट सेक्शन में। बस यार आज के लिए इतना ही। Good bye, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.